नमस्कार नियूस पोर नेशन देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ साक्षी जा जहाँ एक तरफ BPSC से चैनीत सिक्ष्रक खुशन जरा रहे हैं और बता दे कि दो तारीकों उन्हें नियुक्ति पत्र भी सौपा जाना है तो वहीं दूसरी तरफ जो है नए सिक्षक जिनकी बहाली की गई है उनके लिए मुश्किले बढ़ सकती है आपको बता दे कि लोग ये सोचते हैं कि उन्हें नौकरी मिल जाया और उनके घर के पास में ही जो है उनकी पोस्टिंग की जाया लेकिन जो BPSC के द्वारा नए सिक्षक बहाली की गई है उनके लिए मुश्किले बढ़ सकती है क्या है पूरी खबर आईए आपको बताएंगे इस वीडियो में भार लोग सेवा आयोग यानि कि BPSC की परिक्षा में सफल हुए सिक्षक अभ्यर्तियों को शहरों के बजाय गाओं के स्कूलों में नियुक्ती में प्रार्थ मिक्ता दी जाएगी बता दे सभी जिलों से प्राप्त रिपोर्ट बताती है कि शहरों के मकाबले ग्रामेण छेत्रों में स्थित स्कूलों में छात्रों के अनुपात में सिक्षक कम है इसको देखती हुए सिक्षव विभाग ने ये फैसला लिया है कि इसी के हिसाब से नव नियुक्त सिक्षकों को स्कूल आवंटित करने की तैयारी चल रही है विभाग से मिली जानकारी के नुसार नौवी और दस्वी के सिक्षकों के सभी पद उन उतक्रमित माधिमिक स्कूलों को दिये जाएंगे विभाक समीली जानकारी के नुसार नौवी और दस्वी के सिख्षकों के सभी पद उन उतक्रमित माधमिक स्कूल को दिये गए हैं जो ग्रामिन शेतरों में स्थापित हैं वही ग्यारवी और बारवी के अधिकांश सिख्षकों के पद भी गरामिन चेतरों के स्कूलों में ही रिक्त है प्रार्तमी के स्कूलों में भी कमो बेश यही स्थिती है वहीं जिला सिख्षप पदाधिकारी के अनुशन सब पर शहर के स्कूलों में भी पदस्थापन किये जा सकते हैं हाला कि ये वैसे स्कूल होंगे जो अब शात्र अधिक हैं और सिख्षक काफी कम इसे हिसाब से सॉफ्टवेर में स्कूलों के नाम और विशेवार पद अपलोड किये जा रहे हैं सिख्षकों के नाम भी इसमें दर्ज किये जाएंगे बताते चले कि सॉफ्टवेर की माध्यम से ही सिख्षकों को स्कूल आवंटित किया जाएगा किस सिख्षक को कौन सा स्कूल आवंटित होगा इसमें पदाधिकारियों की कोई भूमिकार नहीं रहेगी इन स्कूलों में एक भी सिख्षक नहीं है वहाँ पर सबसे पहले सौफ्टवेर पदिस्थापन करेंगे बताते चले कि BPSC से चैने सिख्षकों की ट्रेनिंग 4 नवंबर से शुरू होगी इसके लिए 15 दिनों का प्रसिक्षन मौजूल राजु सिख्षा शोद एवं प्रसिक्षन परिशद द्वारा तयार किया गया है इसका प्रसिक्षन राजु के 77 सिख्षक प्रसिक्षन संस्थान यानि कि SCERT डायट CET PTEC में होगा इस सम्मद में सिख्षा विभाग के अपर मुख्य सचीव केकी पाठक ने सभी जलाधिकारियों को दिशा निर्देश जारी कर दिया है तो जहां एक तरफ सिख्षकों में BPC पास करने की खुशी है तो वही दूसरी तलफ नए जो सिख्षक बहाल किये गये हैं उनमें थोड़ी उनको मुश्किल हो सकती है क्योंकि उन्हें ग्रामिर इलाका दिया जाएगा और उनकी जो पोस्टिंग है वो गाउं में किया जा सकता है क्योंकि सिख्षकों की कमी की वज़े से सिख्षा वेभाग नहीं ये बड़ा कदम उठाया है और जो गाउं है उन्हें भी सिख्षा के सर को बढ़ाने के लिए ये बड़ा कदम उठाया है और जिसकी वज़े से जो है BPSC के नए नियुक्त सिख्षकों के लिए परिशाने बढ़ सकती है आपके इस वीडियो पर क्या रहा है हमारी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसी ही तमाम खपरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहें नियर्स फूर नेशन